खरगोन विधान सभा के लोनारा में आपकी सरकार आपके द्वार कारेक्रम में प्रभारी मंत्री सज्जन सियं वर्मा ने कहा है कि हजारों वोटों से डंके की चोट पर जीतेंगे जाबुआ चुनाओ विपक्षे के पास कुछ कहने और करने को बचा ही नहीं है साधवी प्रग्या पर तंज कस्ते हुए कहा कि बड़ा समय का ध्यान रखते हुए प्रधान मंत्री मोदी और अमी शाहराम मंदीर का केस कब चलाना है और कब पीछे धकेल देना है बड़े कलाकार लोग है ये और हिंदू मुसल्मान को बाट के लाब ले सके वही इस्थतीप साधवी प्रग्या ठाकुर की है पता नहीं ये महिला केसे सांसत बन गई राश्ट्र पिता महात्मा गांधी पर उंगली उठाने वाले लोग अपने अंतर मन में जाक लो जिस दल से तुम हो RSS और भाजपा एक भी स्वतंतरता संगराम सेनिक नहीं मिलेगा जिसने अपनी जान का बलिदान दिया हो महात्मा गांधी जिसने एक धोती और एक लाठी लेकर अंग्रेजों से स्वतंतरता दिलाई वो राश्ट्र पिता हैं राश्ट्र पिता रहेंगे आज आपके सरकार आपके द्वार कारेक्रम का समापन में करिब 200 से ज़्यादा आवेधन प्राप्त हुए खरगोन से अजे तिवारी की रिपोर्ट डंके की चोट पे कॉंग्रेस जीतेगी कॉंग्रेस का प्रतियासी कांटी लाल भुरिया अजारों वोड से चुनाव जीत रहे हैं और यह सरकार के विश्वास की कसोटी निश्टी दूप से जनता ने कॉंग्रेस का साथ दिया है और चोईस को जब परिणाम आएंगे तो आप भी कहेंगे कि सही है कि देखे विपक्ष के पास कुछ कहने का और करने का भचयी नहीं एक सही विपक्ष की भूमिका तो निभा निपा रहे हैं भाज़ापा के लोग शकार अत्मक विपक्ष की भूमिका हो तो प्रदेस और तेजे से विकास करें मैंने अपने वाशन में कहा कि एक ऐसा मुख् प्वेक्ती का विजन हमें मद्देश की धर्ती बे मूर्द रूप लेते वह दिखेगा एदि ऐसे व्यक्ती का हम सकारात्मग विभक्ष की भूमी का निभाते हो साथ दें यह अभी तो बीमारू निकाल दिया जिस दो लाग करोड़ का गर्जा जिस प्रदेश पर हो विमारी राज की स्रेड़े से कैसे निकलेगा यह कमलनाद निकाल के बताएं नहीं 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 कुछ है अब तो वोटिंग हो गया वोटिंग हो गया और भागे पर यह सही है कि हमसे थोड़ा सा बीजेपी आगे है इसमें कोई शक नहीं मोपाल सांसत रग्या ठाकुर फिरेग पार विवादत बयान उपस किये वात्मा गांजी को उन्होंने पर राश्टों पुत्रों करके कुछ सिब किया है बताएं मैं अभी भाई की प्रश्न के जवाब दे रहा था बाजयापा की सरकार बन्नी की सम्रावंब हरियाना और मह हरास्ट में हैं बात वही है कि बड़ा समय का ध्यान ऐसा टार्गेट रखते हैं नरेद मोदी रमिस सा उन्हें कब राम मंदिर का केस तेज़े से चलाना कब उसे पीछे धकेल देना अभी राम मंदिर राम मंदिर के से रोज तारीक लगरी बड़े कलाकार लोग हैं कि कैसे राज्यों के चुनाओं में हिंदू मुसल्मान को बाटके हम लाव ले सकें वो इस्तिती प्रग्या ठाकूर की है अब ये महिला कैसे सांसत बन गई ये आश्चे जिन में घटना है और भुपाल वासी बड़े ये कहूं कि बड़े असमंजस में है कि हमने क्या कर दिया हमार पारिस्स और भाजापा से एक भी सोतंता संग्राम नहीं मिलेगा जिन्होंने अपनी जान के कुर्बानी दियों देश के लिए महत्मा गांधी जिसने एक लंगोटी और लाठी लेके इस देश को अंगरीजों की गुलामी से मुक्त कराया हमें सोतंता की सांसे दुलाइं व जला भाइष द्रिंआ, हमने तो सो रुपे सो यूनिट कहा था, कल परसों हमने निड़ने ले लेके सो भी नहीं अभेही रूपे लो हम तो सो यूनिट के नभेही रूपे कर देंगे अ गब किया जलाएंगे होली कोई दम नहीं कि ठोती बातों है, हमारी सरकार दमदार है, किसानों को बिजली भी देगी, गरीब के लिए घर भी बनाएगी और नव जवान के हाथों को रोजगार भी देगी